Hello aspirant, this is Rakesh और आप देख रहे हैं SPECIALIZETUTORIAL। आज हम बात करने जा रहे हैं E D P, basically electronic data processing के बारे में। इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग होता क्या है, कैसे काम करता है, इसके लाभ क्या होते हैं, हानि क्या होती है और इसको कैसे प्रोसेस किया जाता है, आज हम इसी के बारे में चर्चा करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। E D P क्या होता है। E D P basically कहते हैं electronic data processing. Electronic data processing का मतलब कि हमारा जो डेटा है वो इलेक्ट्रॉनिक रूप से प्रोसेस होता है। इससे पहले कैसे प्रोसेस होता था, अगर हम पुराने समय में चले जाएं तो हमारा कोई भी गणना या तो हम उंगलियों पर करते थे या फिर हम किसी पत्थरों को लेके, लकड़ी के लेके, या फिर अबेकस हुआ, आप उसका उदाहरण ले सकते हैं अबेकस का। धीरे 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 क्या हुआ कि टेक्नोलॉजी में काफ़ी चेंजमेंट आते गए और जो मेजरमेंट की प्रक्रिया थी वो बदलती गई। लोगों का इन्वेंशन हुआ, धीरे धीरे मेजरमेंट की और इक्विपमेंट का ईजाद हुआ और गणनाएँ जो हो गई वो फास्ट हो गई, एक्यूरेसी में उनमें आने लगी। लेकिन ये चीज़ें कब धीरे धीरे कंप्यूटराइज हो गया, कैसे इन गणनाओं को और भी ते, तेज़ी से, तीव्र गति से और स्टोरेज कैपेसिटी के हिसाब से उन तेज उन चीज़ों को और ज़्यादा फास्ट वे में कन्वर्ट करके कन, उसके बाद कैलकुलेट करना, उसकी रिपोर्ट तैयार करना, ये सारी चीज़ें डे बाय डे हमारी बदल के कंप्यूटराइज हो गई है। और यही जो कंप्यूटराइज प्रक्रिया होती है इसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग। तो इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग में बेसिकली होता क्या है तो मैं आपको बता दूं, तो इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग बेसिकली हमारा कंप्यूटर के डेटा को वो इलेक्ट्रॉनिक रूप में प्रोसेस करता है। अब कंप्यूटर में कौन से डेटा होते हैं, तो जो हमारे डेटा रॉ मटेरियल में होते हैं, अर्थात हम जो भी कुछ, जैसे कि हम फॉर एग्जांपल अगर हम हमें कोई बैलेंस शीट तैयार करना है या फिर हमें कोई रिपोर्ट तैयार करना है या हमारी कोई दुकान है, दुकान की पूरी डिटेल को कंप्यूटराइज करनी है, तो हम जो भी मैनुअल काम करते हैं, जो भी रोज़ का लेन देन करते हैं, उन सारी चीज़ों को हम कंप्यूटर में फीड करते हैं as a raw material input में, ठीक है। उसके बाद हमारे फार्मूले, फंक्शंस या फिर हमारा उसमें जो भी प्रोसेस का काम होता है वो सारी एक, एक हमारे फार्मूला के थ्रू वो प्रोसेस होता है। और प्रोसेस होने के बाद एक हमारा रिपोर्ट बनता है या फिर एक प्रिंटेबल डिटेल बनती है, बिल बनता है, इनवॉइस बनती है, जिसका कि हमें डिटेल जो हमें एक रिजल्ट मिलता है कि ये हमारा जो डेटा था उस पर प्रोसेस होने के बाद क्या प्रक्रिया हुआ है। तो ये जो एक दूसरे से कह सकते हैं साइकिल्स होती है डेटा प्रोसेसिंग और इंफॉर्मेशंस की, वो हमारी कहलाती है प्रक्रिया पूरी इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग। तो इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग के लिए हमारे बहुत सारे लाभ भी होते हैं, बहुत सारी हानियाँ होती हैं। लेवल लाभ की बात करें तो स्पीड हमारी काम करने की जो एक्यूरेसी है, एक तो सबसे बड़ी बात एक्यूरेसी हो गई है। इसमें ऐसा कुछ नहीं था कि हाँ आप गलतियाँ होने के, क्योंकि पहले अगर मान लिया जाए कि पहले हम कोई भी चीज़ कैलकुलेशन करते थे, थे अगर दो अंकों को जोड़ना है तो उसमें क्या होता था कि आसानी से जोड़ लिया, लेकिन अगर दस अंक हो गए, बीस अंक हो गए, तो अगर उसमें गणना करना है तो फिर हमें कैलकुलेटर के सहारा आना है। कैलकुलेटर की भी एक कैपेसिटीज़ है, उसकी भी एक लिमिटेशंस है कि हाँ चलो इतने संख्या तक उसने गणना कर दी, लेकिन अब कोई दूसरा फार्मूला अप्लाई करना हो, हमने एक ऐड करना है, उसी में सब्सट्रैक्शन भी करना है, उसी चीज़ को हमें किसी और वे में कन्वर्ट करना है, तो उसके लिए हमारा कैलकुलेटर वहाँ पे फेल हो जाता था। उन चीज़ों को हमें कन्वे करने के लिए, कन्विंस करने के लिए कंप्यूटर में कन्वर्ट करना इलेक्ट्रॉनिकली रूप में ये बहुत ही आसान हो गया, जिससे कि हमारे काम में एक्यूरेसी और फास्ट, जैसे कि हमारा काम तेज़ी से और एक्यूरेसी मतलब बिना किसी गलती के हमारा काम हो आसानी से हो जाता है। दूसरी चीज़ में हो गई कि समय की बचत। जो काम एक एक मैनुअल वे से या फिर एक लेंदी वर्क होता था वो एक शॉर्ट टाइम में स्पेन में हो जाता है, तो एक टाइम की बचत। दूसरी लागत, चूँकि अब मान के चलिए कि अब जब ज़्यादा लेबर लगाएंगे, ज़्यादा लोगों को लगाएंगे तो सैलरीज भी देनी पड़ेंगी, वेजेज भी बढ़ेंगे, तो उस हिसाब से अगर आपने कंप्यूटराइज कर लिया है तो वो चीज़ें डिडक्ट हो जाती हैं। ऐसे ही आपकी जो कॉस्टिंग होती है कम हो जाती है। तीसरी चीज़, रिपोर्ट आपकी एक अपडेट रहती है, कभी भी कोई चीज़ चाहिए हमें तुरंत मिल जाती है। ये सारी चीज़ें खूबियाँ हैं जो कि हमारे काम को आसान कर देती है इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग में। इसका क्रेज क्यों बढ़ा है इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग का? तो इसका क्रेज इसलिए बढ़ा है क्योंकि आजकल हमारी ज़्यादा से ज़्यादा कंपनियां सारी क्या हो गई, ऑटोमेटिक हो गई हैं। सब पे सब जितने भी काम होते हैं सारे कंप्यूटराइज हो रहे हैं। क्योंकि आजकल जो टैक्सेस हैं, टैक्सेस के जो रूल्स हैं, उसके बाद हमारे कोई भी रिपोर्टिंग, फॉर्मेटिंग, कोई भी चीज़ हम ऑनलाइन क्लाउड पे सारा चीज़ हमें देखनी होती है, तो अगर हम मैनुअल प्रोसेस करते हैं तो उन चीज़ों को रिपोर्ट को जनरेट करने में भी हमें काफ़ी टाइम लगता है। तो आजकल कहीं ना कहीं हमारी ये मजबूरी हो गई या आवश्यकता हो गई है कि हम उन चीज़ों को इलेक्ट्रॉनिक डेटा फॉर्म में कन्वर्ट करें। पहले था कि स्कूल के फीस होती थी, वो सारी चीज़ें क्या थी, मैनुअल करती थी। आज क्या है, कंप्यूटराइज कंप्यूटराइज आपको रिसिप्ट मिल गया, इनवॉइस मिल गया, कोई चीज़ खरीदने जाते थे तो उसका बिल अब कंप्यूटराइज बिल मिल गया। ओके, तो इन चीज़ों से अगर देखा जाए तो आजकल हमारी सारी चीज़ें इसलिए आसान हो गई हैं क्योंकि वो सारी चीज़ें कंप्यूटराइज हो गई हैं। कहीं ना कहीं अगर आप एक बिजनेसमैन हैं, आप स्टॉक मेंटेन करते हैं, सारी चीज़ें बेचते हैं, या फॉर एग्जांपल अगर ले लिया डिपार्टमेंटल स्टोर की, तो आप डिपार्टमेंटल स्टोर में क्या चीज़ें हैं, किस चीज़ की कमी है, हमारा आज कितना सेल हुआ, कितना हमारा आज का बिक्री रहा, प्रॉफिट रहा, लॉस हुआ, इन सारी चीज़ों को तब आप ईजिली हैंडल कर पाते हैं जब आपका पूरा चीज़ वो इलेक्ट्रॉनिकली हो। तो जब इलेक्ट्रॉनिकली हर चीज़ हो जाता है तो वो चीज़ें हमें या तो हमें उन चीज़ों के बारे में गणना करना, उन चीज़ों के बारे में डेटा इनपुट करना, वो सारी चीज़ें हमारी क्या होती है एक सिस्टमेटिक वे में और एक बहुत सिंपल वे में हम उन सारी चीज़ों को, प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर लेते हैं। तो इसीलिए डेटा इंफॉर्मेशन, डेटा हमारा इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग बेसिकली इसमें ज़्यादा पॉपुलर है और इस चीज़ों पे ज़्यादा जोर दिया जा रहा है। सभी के सभी कम हमारे बिजनेस या फिर जो भी हमारे इस समय भी व्यवसाय हैं, वो सब के सब अब अपने जो परंपरागत उनका जो वे था काम करने का, मैनुअल वे, अब वो सारी चीज़ें किस पे कन्वर्ट हो रही हैं, ऑनलाइन डिजिटल पे। ठीक है, डिजिटल पे काम इसलिए क्योंकि उस पे कन्वर्ट होने पे उनके काम में पारदर्शिता आती है उसमें, तो पारदर्शिता के लिए भी डिजिटल कराना बहुत ज़रूरी हो गया। तो इसके कुछ नुकसान भी होते हैं। नुकसान का मतलब कि जैसे कि हैकिंग, टैम्परिंग, या फिर एक एक नॉर्मल फॉर्मल वे में ही प्रिंट उन चीज़ों का काम करना, मॉडिफिकेशंस आप या फिर जो इनपुट लेते हो उसी के हिसाब से आउटपुट देना, उस आप जो चाहते हो वैसा अगर डेवलप एक बार हो गया है तो उसी फॉर्म में वो आउटपुट देना, बट उसके अलावा अगर आप कुछ एडमिट चाहते हो तो वो चीज़ें थोड़ी दिक्कतें करना। दूसरी चीज़ की अगर कहा जाए तो एक बेरोज़गारी, रिसेशंस हो गई जॉब्स की, कि पहले उन चीज़ों को करने के लिए कई लोगों की ज़रूरत पड़ती थी, बट अब क्या हो गया कि ऑटोमेटिक होने की वजह से एक एम्प्लॉय रिस्क आ गई है। दूसरी चीज़ की हम अगर देखा जाए कि इसके और भी क्या प्रॉब्लम्स है, तो इन प्रॉब्लम के मैंने कि ऑपरेटर के द्वारा या फिर कोई भी जो कि एक्सेस कर रहा है डेटाबेस को, वो उसमें कोई टैम्परिंग कर देता है तो आपका डेटाबेस का पूरा जो कैलकुलेशन होता है वो ख़राब हो जाता है। सिक्योरिटी रिस्क जो कि डेटा इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन के जो इश्यूज़ हैं, अगर ऑनलाइन आपका ये E D P है तो उसमें हैकिंग के लिए या फिर अगर डेटा आपका हैक हो जाता है तो पूरा आपका व्यवसाय का जो भी है सब कुछ जीरो हो जाता है। तो इन this case इसकी ये हानियाँ हैं जिससे कि ई डी जो अगर हम उस पर सिक्योर कर लेते हैं उन चीज़ों को, या फिर और ज़्यादा अगर हम अलर्ट रहते हैं, टाइम टू टाइम बैकअप लेते रहते हैं, अपनी सारी चीज़ों को पहले ही सुरक्षित कर लेते हैं, और तो हमारी सारी इन सारी रिस्क से हम लोग बच सकते हैं। अब तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक तरह से कि कैसे ये प्रोसेस होता है, इसके क्या क्या चीज़ें हैं। तो electronic data processing E D P, E D P में हम कोई भी डेटास डेटा को बेसिकली क्या करते हैं, यहाँ पे प्रोसेस करना होता है। प्रोसेस करने के बाद हमें इंफॉर्मेशन मिलता है। फॉर एग्जांपल मैं इस बारे में ऑलरेडी कई वीडियोस बना चुका हूँ data information data processing information में। तो फिर अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना हो कि डेटा प्रोसेस की इंफॉर्मेशन क्या है, तो आप प्लीज़ हमारे पिछले वीडियोस को रिव्यू करिए, उसमें आपको ये हमारे डेटा प्रोसेसिंग इंफॉर्मेशन में कंप्लीट डिटेल मिल जाएगा कि कैसे डेटा हमारा प्रोसेस होता है, वो इन्फॉर्मेशन में कैसे कन्वर्ट होता है। फिलहाल हम यहाँ पे स्लाइटली आपको बता रहे हैं कि कोई भी हमारा डेटा जब उस पर एक प्रक्रिया कर दी जाती है मैथमेटिकल अर्थमेटिकल कोई भी जो भी फार्मूला के थ्रू, तो वो प्रोसेस हो जाता है। प्रोसेस होने के बाद एक मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन मिलती है जिसे हम इंफॉर्मेशन कहते हैं, रिजल्ट। ठीक है, जैसे टू टू हमने डेटा कम इनपुट कीबोर्ड के थ्रू फीड किया, यहाँ पे two plus two plus is the processing, तो उसके बाद प्लस करने के बाद फोर हमारा मिला, वो हमारा क्या हुआ, इंफॉर्मेशन। तो कहने का मतलब हमारा कोई भी रॉ डेटा पे जब हमारा कोई फार्मूला या फंक्शंस या उस पर कोई लॉजिकल वे के थ्रू उस पर प्रोसेस किया जाता है, तो प्रोसेस करने के बाद जो एक रिजल्ट मिलता है वो हमारा इंफॉर्मेशन कहलाता है। ओके, इसके क्या लाभ होते हैं? बेसिकली EDP के जो इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग के क्या लाभ होते हैं? स्पीड एंड एक्यूरेसी, जैसे मैंने बताया कि हमारे जो भी काम होता है उसमें एक स्पीड आती है, एक्यूरेसी रहती है, काम हमारा जल्दी होता है और त्रुटि रहित, मतलब उसमें कोई भी गलती नहीं रहती है। मैनुअल वे में गलतियों की गुंजाइश होती है, बट इसमें क्या होती है, गलतियां नहीं होती हैं। ओके, क्योंकि ये सारा चीज़ इनपुट पे होता है, जैसा अगर आपने इनपुट दिया होता है उसी के हिसाब से वो output. So there is no chance to be getting error. Okay, decision making capability, निर्णय निर्माण क्षमता, अर्थात कि आपने क्या करना है, ये सारी चीज़ें हमारा EDP पहले ही करता है। जो आपने तय कर लिया है कि इसको ये चीज़ें हमें रिजल्ट चाहिए, वो चीज़ें आपको देता है। तो वो पूरी तरह से सक्षम रहता है हमारे इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग में कि आप उसको कैसे क्या करना है, कौन सा फंक्शंस यूज़ करना है, कौन से प्रोसेस के थ्रू इसको प्रक्रिया करनी है, तो वो हमारा डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी होती है इसमें। ठीक है, Minimize cost in data processing. Data processing में लागत कम होती है, चूँकि मैंने पहले बताया कि भाई मैनुअली अगर हम इसको करते हैं तो हमारा क्या होता है, एक इसमें एक लागत बढ़ जाती है। ठीक है, अगर हम इसको EDP के थ्रू करते हैं तो इसमें टाइम की बचत होती है और ऑब्वियसली कॉस्टिंग की भी बचत होती है। Reduction of delay in D P, जैसे कि अभी अब चूँकि मान के चले मैनुअल होने पे कोई भी काम जब हम मैनुअल वे से करते हैं तो उसमें टाइम भी लगेगा और श्रम भी लगेगा, पैसा भी लगेगा, लेकिन वही अगर ऑटोमेटिक हो जाता है तो सारी चीज़ों की बचत हो जाती है। पहले सड़कों की खुदाई करते थे, तो सड़कों की खुदाई करने के लिए क्या करते थे हम लोग, मजदूर लगाते थे, फावड़े से वो खोदता था तो पता चले कि महीनों में केवल खुदाई होती थी। आज जे सी बी के थ्रू क्या होता है, वो एक दिन में उनके पंद्रह दिन के खुदाई के बराबर या एक महीने की खुदाई के बराबर कर देता है। तो क्या हुआ, टाइम की बचत हुई और हमारी जो उनकी खुदाई के अपेक्षा इनकी खुदाई क्या है, अधिक बेटर है। बट अगर देखा जाए तो उसकी हानि क्या हुआ कि जो लेबर चार्ज था वो सारी चीज़ें अब चूँकि एक कह सकते हो बेरोजगारी आ गई, ठीक है। लेकिन अगर उसका एक अगर पैसे के देखा जाए, अगर मॉनेटरी इश्यूज में देखा जाए तो हमारा वो क्या हो गया, प्लस पॉइंट हुआ कि अगर हमें थर्टी डेज़ का जो वेजेस देने होते थे वो हमारे बच गए और वो हमारे एक ही दिन के काम में वो सारा चीज़ हो गया। तो थर्टी डे के वेजेज इक्वल टू अगर देखा जाए कि दस दिन के वेजेस के बराबर हमने जे सी बी को दे दिया है तो हमारा ट्वेंटी डेज़ का तो फ़ायदा हुआ, काम उतना ही हुआ। तो कहने का मतलब रिडक्शन ऑफ डिले इन काम, प्रक्रिया में विलंबता की कमी हो गई, क्योंकि अब कोई भी काम होता था वो फास्ट वे में होने लगा, उसमें कोई डिले नहीं था कि हमने कोई चीज़ अगर डेडलाइन लिया हुआ है तो डेडलाइन के अंदर हमें उन चीज़ों को दे देना है, कोई रिपोर्ट मांगी जा रही है उन रिपोर्ट को हमें टाइम के अंदर ही हम लोग सबमिट कर देते हैं, रिपोर्ट जनरेट हो जाती है। तो तो ये reduction of delay in data processing. Repetitive calculations possible, मतलब किसी भी गणना को बार बार अगर आपको देना हो, जैसा अगर मैनुअल में कहूँ मैं बार बार आप किसी चीज़ को बार बार रिपोर्ट मांगो तो आपको उस चीज़ को बार बार बनाना पड़ता है, उसमें आप बार बार आपको अपना टाइम बर्बाद करना होता है, उसके बाद बार बार आपको सीट तैयार करनी होती है। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक वे में क्या होता है कि आप एक बार बनने के बाद आप चाहो उसको दस बार बनाओ, हज़ार बार बनाओ, नो इश्यू, वो तुरंत आपका रिजल्ट एक्सेस हो जाता है। तो इसमें रिपीटेशन का कोई इश्यूज ही नहीं है, चाहे जितनी बार आप उन चीज़ों को रिपीट करिए। ओके, डिसएडवांटेज क्या होता है? No changement in output. जब एक कोई भी एक सॉफ्टवेयर या कोई भी एक E D P frame design होता है तो वो एक प्रीडिफाइन होता है कि आपका जो आउटपुट मिलना है या आपका जो रिजल्ट बनना है वो इस फॉर्मेट में बनना है, ठीक है। तो वो उसी फॉर्मेट में क्या होता है कि वो डिज़ाइन आपका प्रिपेयर होता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कोई चेंजमेंट करना है तो changement is not a easy task, उसके लिए फिर टाइम लगता है, ठीक है। उसके बाद capability software for proper function, capable software for proper function. हमारा जो सॉफ्टवेयर होता है वो उसी फंक्शंस के लिए उपयुक्त होता है जिस फंक्शंस के लिए उसको डेवलप किया गया है। अगर आप चाहते हो उसके अलावा वो काम करे तो वो चीज़ नहीं, तो केवल उन्हीं चीज़ों कर सकता है जिसके लिए उसको बनाया गया है। Can't fast data processing speed, हर चीज़ की एक स्पीड होती है। हम जो सॉफ्टवेयर डेवलप करते हैं या फिर हमने डेटा प्रोसेसिंग जो भी आपका अभी काम कर रहा है, हमारा हमारा सॉफ्टवेयर आपका डेटा प्रोसेस कर रहा है, तो एक उसकी एक मानक स्पीड होती है कि हाँ इतने स्पीड पे ही काम करता है। आप चाहते हो उससे फास्ट में काम करे तो वो फास्ट में काम नहीं कर सकता। मैनुअल में ऐसा पॉसिबल है कि मैनुअल एक रेगुलर वे में काम कर रहा है, उससे आप चाहो तो हार्ड वर्क करा के उस काम को फास्ट में भी कर सकते हो, या फिर अगर वो चाहे तो स्लो वर्क में कर सकता है। बट एक मशीन क्या होता है कि एक उसका एक एक क्राइटेरिया होता है, उसकी एक रेंज फिक्स होती है कि हाँ इस स्पीड में वो काम करेगा और इतने प्रिंट निकालेगा, इतना स्पीड से चलेगा। तो उन चीज़ों में आप इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट नहीं कर सकते। Can be modify access by can be modify access और ऑपरेटर, मतलब जैसे मैंने बताया कि इस चीज़ों में छेड़खानी करना, डेटा में चेंजमेंट करना, चूँकि ऑपरेटर क्या होता है, डेटा में उसकी पहुंच होती है क्योंकि वो डेटा में फीड करता है, एक्सेस करता है, उन चीज़ों को मॉडिफाई भी करता है। तो इसलिए वो अगर वो कोई भी छेड़खानी किया, कोई भी प्रॉब्लम वो कर दिया, तो वो चीज़ें इश्यूज आ जाती हैं पूरे डेटाबेस में, आपकी जो रिजल्ट है उस पर अफेक्टेड हो जाता है। तो ये इसकी कुछ डिसएडवांटेज है और इसकी एडवांटेज है। ये तो हमारा था इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग का बेसिकली आपको एडवांटेज, डिसएडवांटेज और ये लाइफ साइकिल्स। ओके, अब बात करते हैं E D P ऑर्गेनाइजेशंस क्या होता है। बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग जो हमारा होता है वो एक सिंगल पर्सन्स या ऐसा कुछ नहीं होता है कि एक सिंगल पर्सन इसको संभाल सकता है, एक सिंगल पर्सन के द्वारा पूरा डेवलप होता है या मैनेज होता है। इसके पीछे कई लोगों का हाथ होता है। तो एक सिस्टमेटिकली वे में बोला जाता है, एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू काम करता है। तो इसमें एक अपर लेवल, उससे नीचे, उससे नीचे, ऐसे एक स्लैब बनी होती है। उस स्लैब पे अलग अलग लोगों का अलग अलग रोल रहता है।
जो कि इस इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग के मॉडल को बनाने के लिए तैयार करते हैं। तो अगर हम कोई सॉफ्टवेयर डेवलप करा रहे हैं, चाहे M I S management information system हुआ, चाहे आई I S information system हुआ, इस टाइप का कोई भी डेटा जब हमारा क्रिएट होता है एम I S के थ्रू, तो उसमें हमारा सबसे पहले मैनेजर का रोल होता है। मैनेजर बेसिकली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है पूरे ही E D P को मैनेज करने में, चाहे वो आपका टेक्निकल हो, चाहे वो मैनेजरियल स्किल हो, चाहे वो आपका रिसोर्सेज हो, चाहे वो कॉस्ट एंड बेनिफिट हो, चाहे एनालिसिस हो, वो सारी चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ओके, तो ऐसा नहीं कह सकते कि अगर हमारा प्रोजेक्ट मैनेजर है या E D P जो भी मैनेजर है, उसका रोल क्या होता है कि उन सारी चीज़ों को मैनेज करना। अगर हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, नेटवर्किंग, सारी चीज़ों में क्या कॉस्टिंग है, मार्केट का क्या चल रहा है, कैसे डेटा को प्रोसेस करना है, हमारे अंदर कितने एम्प्लॉयज़ हैं, एम्प्लॉयज़ का रोल डिफाइन करना, उनके विजनिंग करना, प्रॉब्लम को डिफाइन करना, प्रोजेक्ट को कैसे चलाया जाए, कैसे डेटा को प्रोसेस किया जाए, ये सारी चीज़ें ए टू जेड कहने मतलब एक मैनेजर का जो काम होता है वो पूरा काम कौन करता है, हमारा E D P का मैनेजर। सिस्टम एनालिस्ट बेसिकली इस काम तो होते हैं सिस्टम में क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे कि अगर कोई यूज़र है उसकी क्या रिक्वायरमेंट है, उन सारे रिक्वायरमेंट को एनालाइज करना, एनालाइज करने के बाद उन चीज़ों को एक फ्रेमवर्क तैयार करना, जो प्रोग्रामर है, यूज़र है, ठीक है, उन डिज़ाइनिंग डिज़ाइनर है, उन सब के साथ एक तालमेल बैठा के उन चीज़ों पे भी एनालाइज करना। एनालाइज करने के बाद कुछ फैक्टर में कि वो निर्णय ले सकता है, बट कुछ फैक्टर में उसको अपने ऊपर जो मैनेजर है, मैनेजर के थ्रू ही उसको प्रोसेस करना होता है, उन चीज़ों पे वो उसका पूरा अधिकार नहीं होता है। तो कहने का मतलब एक सिस्टम एनालिस्ट पूरे प्रक्रिया में एक विश्लेषण का काम करता है, पूरे प्रोजेक्ट को विश्लेषण का काम करता है। वो प्रोग्रामर, वो किसी भी सॉफ्टवेयर का प्रोग्रामिंग तो नहीं करता है, बट उन सॉफ्टवेयर को बनाने में, अगर उसको डिज़ाइनिंग में जो सबसे इम्पोर्टेंट रोल होता है वो हमारे सिस्टम एनालिस्ट का होता है। सिस्टम एनालिस्ट ही पूरा डिसाइड करता है कि सॉफ्टवेयर कैसे डिज़ाइन होना है, सॉफ्टवेयर में क्या क्या टूल्स यूज़ होने हैं, सॉफ्टवेयर में किस किस लेवल पे काम होना है, सॉफ्टवेयर की कैसे कैसे टेस्टिंग होनी है, सॉफ्टवेयर में जो बग्स हैं वो कैसे दूर करने हैं, यूज़र की क्या रिक्वायरमेंट है, यूज़र से मिलना, उसके बाद ये सारी चीज़ें कौन मैनेज करता है, हमारा सिस्टम एनालिस्ट। तो सिस्टम एनालिस्ट किसी भी प्रोजेक्ट का एक कह सकते हो कि टीम लीडर होता है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारे सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में। ओके, उसके बाद जैसे सिस्टम एनालिस्ट के नीचे हमारा आते हैं प्रोग्रामर। जब हमारा कोई भी यूज़र से कोई कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है किसी प्रोजेक्ट को करने का, तो उसकी एक जो रूपरेखा होती है, फ्लो चार्ट होता है, प्रोग्रामिंग होता है, जो आइडियाज़ होते हैं प्रोग्रामिंग फ्लो चार्ट बनने के बाद उसको प्रोग्रामिंग टेक्निकल व्यू में कन्वर्ट करना, कन्वर्ट करने के बाद उसकी एक तरह से एरर की चेकिंग करना, टेस्टिंग करना, ठीक है, कंपाइल करने के बाद उसको चेक करना, उसके बाद उसकी सिक्योरिटी बैकअप, ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो हमारे एक प्रोग्रामर की ही पूरी जिम्मेवारी होती है कि हमारा बेसिकली जो प्रोजेक्ट है वो इलेक्ट्रॉनिक वे में कैसे दिखेगा और इलेक्ट्रॉनिक वे में वो कैसे परफॉर्म करेगा, किस सिक्योरिटी बेस पे वो कैसे सेफ है और बैकअप कैसे लेंगे, उसको कैसे मैनेज करेंगे, कैसे डॉक्यूमेंटेशन करेंगे, वो सारा काम हमारा प्रोग्रामर, डिज़ाइनर, इन्हीं सब का होता है। तो इस लेवल पे हमारे प्रोग्रामर सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं। हमारे किसी भी जो मैथोलॉजिकल या मेंटली हमारा फ्रेमवर्क होता है उसको डिजिटलाइज करने में जो टोटल रोल होता है कंप्यूटराइज टेक्निकल डिपार्टमेंट, वो हमारे प्रोग्रामर के थ्रू होता है। ओके, अब हम बात करते हैं ऑपरेटर में। ऑपरेटर में दो ऑपरेटर होते हैं, एक तो हमारा होता है कंप्यूटर ऑपरेटर, दूसरा होता है डेटा एंट्री ऑपरेटर। तो कंप्यूटर ऑपरेटर क्या करता है कि बेसिकली उसका काम होता है कि जब सॉफ्टवेयर डेवलप हो जाता है तो सॉफ्टवेयर डेवलप होने के बाद उस सॉफ्टवेयर पे कैसे काम करना है, उसको कैसे मैनेज करना है, डेटा कैसे एंट्री करनी है, एक्सेस कैसे करना है, उन चीज़ों को कहाँ कहाँ से मैनिपुलेट करना है, वो सारी चीज़ें हमारे प्रोग्रामर द्वारा ट्रेंड कर दी जाती है और ऑपरेटर उस पूरे सॉफ्टवेयर को, पूरे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को मैनेज करता है। तो कुल मिला के एक जो हमारा ऑपरेटर होता है, कंप्यूटर ऑपरेटर, वो पूरी तरह से हमारे सॉफ्टवेयर के अंदर तक वो मौजूद रहता है, वो सारी चीज़ों को जानता है, वो कैसे वो उस चीज़ों को हैंडल करता है। तो एट अ रिस्क पर्सन देखा जाए तो हमारा ऑपरेटर हमारे सॉफ्टवेयर में कुछ भी कर सकता है, कोई भी चेंजमेंट कर सकता है, किसी भी चीज़ को वो बिगाड़ सकता है एज ए डेटाबेस पे, not internally source code के थ्रू, क्योंकि सोर्स कोड को उसको उतनी नॉलेज नहीं होती है। बट अगर डिजिटलाइज देखा जाए तो इनपुट वे में कोई डेटा है, उस डेटा में छेड़खानी करना, डिलीट करना, डेटा में कन्वर्जन करना, इधर उधर के डेटा में हेरफेर कर देना, डेटा की चोरी करना, ये सारी चीज़ें हमारे ऑपरेटर लेवल से ही होती हैं। ठीक है, तो ऑपरेटर लेवल से ये सारे जो रिस्क होते हैं, लीकेज होती है, वो सब हमारी इसी लेवल से होती है। ओके, तो डेटा ऑपरेटर का बेसिकली काम क्या होता है कि पूरी चीज़ों डेटा हमारे सॉफ्टवेयर को मेंटेन करना, मैनेज करना। इसके बाद इसमें डेटा मैंने बताया था कि एक डेटा एंट्री ऑपरेटर होता है। तो डेटा एंट्री ऑपरेटर बेसिकली करता क्या है कि हमारे सॉफ्टवेयर में जो भी फीडिंग होनी है, इनपुट डेटा जो रॉ मटेरियल होती है जिस पे कि प्रोसेस होकर इन्फॉर्मेशन हमारा रिपोर्ट वपोर्ट सब जनरेट होने हैं, वो हमारा डेटा एंट्री ऑपरेटर के द्वारा परफॉर्म होता है। ओके, उसके बाद हमारा एक लाइब्रेरियन आता है। लाइब्रेरियन का बेसिकली कंप्यूटर इस ऊपर के EDP से कोई ज़्यादा लेना देना नहीं रहता है। उसका पूरा काम होता है कि हमारा जो भी इलेक्ट्रॉनिक डेटा जो जनरेट होने के बाद एक किसी हार्ड डिस्क में या फिर पेन ड्राइव में या किसी डिजिटल फॉर्मेट में हमारा जो सेव हो रहा है हो, हो जाता है, सेव कर लेते हैं और उसको स्टोर करने के लिए लाइब्रेरियन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो उन चीज़ों को सेफ रखना, कभी भी मांगे जाने पे उन चीज़ों को हमें दे देना। तो ये हमारा EDP ऑर्गेनाइजेशंस में अलग अलग डिजिग्नेशंस पे अलग अलग रोल्स होते हैं, उनके क्या क्या काम होते हैं उसके बारे में डिस्कस किया हमने। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग में कैसे डेटा प्रोसेस होता है, उसके लाभ क्या होते हैं, उसकी हानि क्या होती है, इसके बारे में हमने आपको डिस्कस किया। I hope आज आपको हमारा इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग का सेक्शन पसंद आया होगा। अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। धन्यवाद।